हेलो एवरीवन, आज ये वीडियो जो है वो जो स्पेशल को मिला था, क्योंकि बीच में थोड़ी काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हैं। कुछ ऐसे स्टूडेंट थे जिनका क्राइटेरिया पहले दिल्ली यूनिवर्सिटी का पाँच साल सात साल का हुआ। ये था कि अगर मान लेते हैं आपने 2000, अगर मैं समझिएगा पहले मैं चीज़ें समझा दूं फिर सारी चीज़ें बता देता हूं। आपका 2005 में अगर एडमिशन लिया तो डीयू कहता था कि आपको 2012 तक पास आउट होना है। अगर इन केस पास आउट नहीं हुए तो फिर से आपको 2013 से आपको फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेना होगा, चाहे थर्ड ईयर के अंदर आपका एक ही एग्ज़ाम क्यों ना पेंडिंग हो। डीयू का ये क्राइटेरिया था पहले। तो काफ़ी सारे मैं फ्रेंड कहूँगा, स्टूडेंट तो नहीं क्योंकि काफ़ी एजेड हो गए हैं, तो काफ़ी सारे फ्रेंड्स ऐसे होंगे, काफ़ी सारे रिस्पेक्टिव पर्सन ऐसे होंगे जिन्होंने कि उस टाइम पे किसी एग्ज़ाम देने की पूरी कोशिश की थी, लेकिन एक पेपर की वजह से नहीं। इसके बाद हुआ कि बहुत सारे केसेस चले, बहुत सारी दिक्कतें आई, फिर भी दिल्ली यूनिवर्सिटी ने डिनाई कर दिया कि हम SPECIAL CHANCES नहीं देंगे। SPECIAL CHANCE मतलब एक पेपर तो रह रहा है सर, प्लीज़ इससे दिलवा डिग्री दे दीजिए। तो रिसेंटली यू ने हंड्रेड सेलिब्रेशन की जिनका एग्जाम था पेंडिंग सर का एडमिशन कराओ और उनको डिग्री। तो उसके ऊपर मैंने कोई ऐसा वीडियो बनाई नहीं, लेकिन अभी भी सारे बच्चे जो मेरे से पढ़ रहे हैं उनका एक ही कंफ्यूजन आ रहा है, सर डेट शीट तीन तीन आ गई है, चार चार आ गई है, हमारी डेट शीट कौन सी है ये नहीं समझ में आ रहा। तो उसी डेट शीट को क्लियरिटी करने के लिए ये वीडियो है, ध्यान से देखिए। तो इसके अंदर क्या है कि सबसे पहले डीयू के अंदर जो B.COM PROGRAM की मैं बात कर रहा हूँ, डीयू के अंदर, अब डीयू के अंदर तीन चीजें देखना। एक पहले रेगुलर होता है, रेगुलर के बाद एक था एसओएल और एक एक्सटर्नल सेल था और एक एनसी वेब था। ये चार चीजें हुआ करती थी दिल्ली यूनिवर्सिटी में, जिसमें से एक्सटर्नल सेल को अब बंद कर दिया गया है। एक्सटर्नल सेल और एसओएल एक ही हो गया है लगभग, अब तीन बच गई है। तो सर इसके अंदर सभी को स्पेशल मौका दिया गया हो, चाहे रेगुलर हो चाहे एक्सटर्नल सेल हो, और सभी का डेट शीट इक्विवेलेंट है। लेकिन हाँ, ये ईयर में बांटने का क्या मतलब है बच्चे समझ नहीं पा रहे। देखिए यहाँ पे डीयू का जो सिलेबी था, जो डीयू का सिलेबस था, वो यहाँ से 1977 से 78 तक कुछ और था, और यहाँ से सिलेबस जो था वो कुछ और था, और यहाँ से जो सिलेबस था कुछ और था। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कॉस्ट के साथ स्टैट्स भी पढ़ना पड़ता था, और यहाँ पे कॉस्ट को अलग कर दिया गया था, चेंज होता है सिलेबस। तो सबका तो डेट शीट एक जैसा नहीं होता ना, एक ही दिन में कॉस्ट पुराने वाला बच्चा भी और कॉस्ट कॉस्ट और स्टेट स्टेट्स नए वाला बच्चा वो नहीं हो सकता। तो सिर्फ यही कारण है कि आपका डीयू के अंदर तीन डेट शीट है। अब आप सभी देख लें कि आपका जो है कौन से टाइम पे आपने फॉर्म भरा था और कौन सा सिलेबस था, याद करिए, डेट शीट देखिए उसके हिसाब से कहाँ से डेट शीट मिलेगा वो भी बता देता हूँ। दूसरी चीज़, डेट शीट आ गई है, अक्टूबर नवंबर के बीच में एग्ज़ाम है, तो आपको SPECIAL CHANCE मिला है। तो I know कि आप लोगों की लाइफ बहुत बिजी हो चुका होगा, आप मैरिड हो चुके होंगे काफ़ी लोग, क्योंकि देखिए जिसने 77 78 में एडमिशन लिया है तो आप समझ सकते हैं उनकी एज क्या रही है, और जिन्होंने 79 से 2005 लिया है उनकी भी एज क्या रही होगी, ठीक है। हाँ, मैं कह सकता हूँ कि अभी न्यू मतलब तब भी इनकी एज हो चुकी होगी, क्योंकि सर जिस दिन उन्होंने एडमिशन लिया होगा ना उस दिन साल के होंगे, जोड़ लीजिए, तो वो सब बहुत एंगेज हैं। तो उन सभी के लिए, उन सभी दोस्तों के लिए मैंने सोचा कि अगर वो डिग्री ले ले, एक होता है हमारी ज़िंदगी में, हमारे लाइफ के अंदर के हम पाए तो एक मलाल रहता है, और एक एग्ज़ाम दें, क्योंकि आप जब एग्ज़ाम सेटिंग पे जाएंगे ना, सब आपके उम्र के, आपके एज के ही वहाँ बैठे होंगे सेटिंग में, और कोई नहीं होगा। तो पहले ये हेजिटेशन दिमाग से निकाल दीजिए, मैं जाऊंगा एग्ज़ाम देने, मेरी एज अगर 40 साल हो चुकी है, 50 साल हो चुकी है, तो फिर उस क्या कहेंगे लोग, क्या सोचेंगे, सब उसी एज के ही होने वाले हैं। जिसके जो चीज़ें भी रहता है पेंडिंग, आप उसको फटाफट से कंप्लीट करिए। अब सबसे मेन दिक्कत आएगा स्टडी मटेरियल से रिलेटेड। स्टडी मटेरियल क्या है? तो सर आपके स्टडी मटेरियल से रिलेटेड आपके पास टेन ईयर पुराना पड़ा हुआ हो, तो अब तो वैसे मैं मान के चलता हूँ होगा नहीं किसी के पास, फिर भी आप शिवदास इन पे जाइए, उनके पास सारा पुराना स्टडी मटेरियल पड़ा होता है, उनसे एक बार बात करिए, आपको शायद वो हेल्प, ठीक है ना। आपको कहाँ शिवदास, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, शिवदास डॉट इन, इनका टेन ईयर का काम होता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, डॉट इन इनका वेबसाइट है, वहाँ जाइए, कॉन्टैक्ट नंबर निकालिए, बात करिए, वो कुछ ना कुछ हेल्प कर पाए आपकी। दूसरा, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के लिए तो सर फिर भी मान लेते हैं स्टडी मटेरियल मिल गया, लेकिन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हम कहाँ पढ़ें, ट्यूशन तो जा नहीं सकते, कोई स्पेशली पढ़ाने आ नहीं रहा। तो उसके लिए मैंने एक सिंपल सा प्रोविज़न निकाला है कि आप सभी को कोर्सेस जो है, जैसे कि मैं कुछ कोर्सेस बोल दूं आपको, जैसे कॉस्ट का कोर्सेस हो गया, या कॉर्पोरेट ACCOUNTANCY किसी का रहता है, या एफएम किसी के पास था वो रहता है, या कोई भी सब्जेक्ट जो प्रैक्टिकल था, किसी का मैथ्स रह रहा होगा, तो ये सारे प्रैक्टिकल मैंने क्या करा है, इन सभी के ऊपर वीडियो बना दिया है। आपको चैप्टर और टॉपिक वाइज इनको फिनिश करना है और अपने एग्जाम को ज़रूर से ज़रूर देखे जाइए। हर बार अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती।
सर इसका कोर्सेज का प्राइस मैंने सिर्फ SPECIAL CHANCE के जो बच्चे हैं उनके लिए मैं स्पेशल प्राइस ही रख रहा हूँ, सिर्फ टू फोर्टी नाइन रुपीज़ का इस कोर्सेज का प्राइस है। लिंक में मैं सारे डिस्क्रिप्शन डाल दूँगा, डालने के बाद आपको कूपन कोड ये फ़ोन नंबर भी डाल दिया जाएगा, आप फ़ोन करिए, आपका चांस है, आप उनसे बात करिए, अपना जो एडमिट कार्ड है या आपका जो भी कुछ है उनको भेज दीजिए, आपको सेम टू फोर्टी नाइन में आपको करा दिया जाएगा। सर टू फोर्टी नाइन में क्या, अगर जिसके मैथ्स स्टेट्स है, मैंने कहा हम टू फोर्टी नाइन में आपको सारा करा देंगे जो आपके पास सब्जेक्ट्स हैं, प्रैक्टिकल जो हमारे मैथ्स में है तो सर मैथ्स दोनों की टू फोर्टी नाइन, जिसका कॉस्ट आता है एक कोर्स को एक्टिवेट करने के लिए, एक बच्चे के ऊपर मेरा जो कॉस्ट आता है वो दो सौ पचास के आसपास आता है, टैक्स वगैरह सारी चीज़ें ले। तो जब एक बच्चे से मेरी कॉस्ट, एक्वायरिंग कॉस्ट, अब मान लीजिए बात है, एक आप रूम ले लीजिए पे सर आपके हिसाब से ऑक्यूपाई हो जाता है, तो अगर आप यहाँ का किराया अगर पाँच हज़ार है तो आप चार रहिए चाहे पाँच रहिए, वही चीज़ की है। इसमें मेरा अर्निंग का कोई मोटिव नहीं है, जो कॉस्टिंग है वो, वो चीज़ें दी है। और जो कि बहुत आप भी समझ सकते हैं सर क्या प्राइस है, मैं ये नहीं कह रहा बहुत सस्ता है, क्योंकि आप ही डिसाइड कर सकते हो सर महँगा है या सस्ता है। मेरी कोशिश यही है कि आप लोगों का भी का एग्ज़ाम अच्छा हो, इस पर चांस लिए और डिग्री लीजिए, डिग्री ले जो कि हमें हेल्प मिला था, ठीक है। तो इस हिसाब से डेट शीट सिस्टमाइज किया गया है। सर एक बार मैं डेट शीट भी आपको दिखा देता हूँ कि कैसे देखना है। काफ़ी स्टूडेंट, क्योंकि आप देखो अनटच हो, आपकी कोई गलती नहीं है, हम तो पढ़ा रहे हैं तो हम टच में हैं। आपको डी यू एग्ज़ाम गूगल पे सर्च करना है, मैंने भी देखिए आपके सामने डी यू एग्ज़ाम गूगल पे सर्च किया, डी यू एग्ज़ाम के अंदर जाना है और डी यू एग्ज़ाम के अंदर जैसे ही जाएँगे यहाँ डेट शीट पे जाएँगे आप। डेट शीट पे जाने के बाद मैं लिंक में सारे डिस्क्रिप्शन डाल दूँगा, यहाँ पे देखिए आपको डेट शीट मिल जाएगी सबसे टॉप पे। लेकिन बच्चे क्या कहते हैं सर ये डेट शीट तो है लेकिन हमें पता नहीं क्या कन्फ्यूज़न कर दिया, जिसका एडमिशन यहाँ से यहाँ तक, ये तो पहले ऑनर्स का है, मैं प्रोग्राम का बता रहा हूँ, मैं ऑनर्स के लिए अलग से बता दूँगा आप लोगों को, है ना। स्टूडेंट कह रहे हैं देखिए ये ऑनर्स का है तो ऑनर्स वाले बच्चे तो लेंगे नहीं, ये प्रोग्राम का है, आप डाउनलोड कर लीजिएगा और उसके अकॉर्डिंग रहेगा, ठीक है ना। और मैं टेलीग्राम वगैरह पे भी मैं कोशिश करूँगा, लिंक है मैं डाल दूँ, आज ही मैं अपलोड करा दूँगा, लेकिन फिर कंफ्यूजन हो जाएगी डेट शीट किसका क्या है, इससे बेटर यहाँ सिस्टमेटिक। जिसने एडमिशन यहाँ से यहाँ लिया, ex student regular college N C web S O L, और एक्सटर्नल सेल, ये इनका डेट शीट है। जिसने यहाँ से यहाँ तक एडमिशन लिया वो ये डेट शीट देखें, जिसने यहाँ से यहाँ तक एडमिशन लिया वो ये डेट शीट देखें। क्लिक करिएगा, पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा उसके हिसाब से और आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। तो आज के वीडियो का मेरा यही पर्पस था और बस मेहनत कर लीजिए, थोड़ा सा है, एक महीना बचा, आराम से पास हो जाएंगे। देखिए बहुत कुछ नहीं बदला है, जो आप पहले पढ़ते थे वही से आसानी हुई है चीज़ें, मुश्किल नहीं हुई है। तो थैंक यू सो मच, आप मेहनत करिए और फिर ज़रूर पास होइए। बस मेरा इस वीडियो का यही मोटिव था, जो SPECIAL CHANCE वाले बच्चे हैं। तो मिलते हैं और कुछ कुछ मैं एग्जाम पूरी कोशिश रहेगी। एक चीज़ मैं लास्ट जाते जाते बोलना चाहता हूँ कि जो मुझे मटेरियल आप सभी जो है, व्हाट्सअप नंबर भी नीचे गिवन होगा, जो डाउट्स आएंगे ना उस व्हाट्सअप नंबर पे आप ज़रूर भेजिए, ज़रूर पूछिए। मेरी कोशिश रहेगी आपकी जितनी ज़्यादा, देखिए एज़ पर माय नॉलेज जितनी मुझे पता होगी मैं आपकी ज़रूर मदद कर पाऊँगा। Thank you so much.